Hello friends, Zaika India ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे सुरती घारी। सूरत की घारी अगर आपने कभी खाई है तो आप इसके फ़ैन बन गए होंगे, और अगर आप सूरत से हैं तो आप जानते ही होंगे कि घारी हमारे लिए क्या मायने रखती है। बहुत ही पॉपुलर ये डिश मार्केट में महंगी मिलती है, लेकिन हम घर पर कम खर्चे में इसे आसानी से बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम घारी के लिए स्टफिंग तैयार करेंगे। पैन में एक टेबलस्पून घी ऐड करेंगे और घी को अच्छे से गर्म होने देंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे दो टेबलस्पून बेसन। देखिए, आप यहाँ पर दानेदार बेसन का इस्तेमाल करेंगे तो बेहतर होगा। अगर दानेदार बेसन ना हो तो जो नॉर्मल बेसन होता है उसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लो फ्लेम पर इसे लगातार चलाते हुए भूनेंगे। लगातार चलाते हुए इसे तब तक भूनते रहेंगे जब तक इसमें से घी रिलीज़ ना होने लगे। देखिए, इस तरह से जब बेसन में से घी रिलीज़ होने लगे तब हमें इसमें ऐड कर देने हैं बादाम और पिस्ते। देखिए, बादाम और पिस्ते ऐड करने से पहले हमने इसे मिक्सी जार में दरदरा पीस लिया। देखिए, हमें इनका फाइन पाउडर नहीं बनाना, थोड़ा दरदरा ही रखेंगे हम इनको। तो तीन टेबलस्पून बादाम और तीन टेबलस्पून पिस्ते मिक्सी जार में दरदरे पीसने के बाद हमने इसमें ऐड कर दिए। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे और लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए हम इसे एक से डेढ़ मिनट के लिए और भून लेंगे। देखिए, हमने लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए बादाम और पिस्ते घी में अच्छे से भून लिए। इनको पैन में से निकाल लेंगे। उसी पैन में हम मावा भूनेंगे। पैन में ऐड करेंगे हाफ टेबलस्पून घी। घी जब अच्छे से मेल्ट हो जाएगा तब हम इसमें ऐड कर देंगे 250 ग्राम मावा यानी कि खोया। मावा ऐड करने से पहले हमें मावे को अच्छे से ग्रेट कर लेना है। अब हमें लगातार चलाते हुए मावे को घी में तब तक भूनना है जब तक इसका कलर थोड़ा चेंज ना हो जाए। गैस की फ्लेम को हम लो रखेंगे। इस तरह से जब मावे का कलर चेंज होने लगे तब हम इसमें ऐड कर देंगे केसर वाला दूध। तो हमने एक से डेढ़ टेबलस्पून जितने गुनगुने दूध में बीस से पच्चीस जितने केसर के धागे भिगोकर रख दिए थे, इसे हम इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
केसर वाले दूध को हमने मावे के साथ अच्छे से मिक्स कर लिया। आप देख सकते हैं कि मावा जो है वो अच्छी तरह भुन चुका है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसमें ऐड कर देंगे भुने हुए बादाम, पिस्ते और बेसन। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, अभी हमने इसमें चीनी ऐड नहीं की। पहले हम इसे रूम टेम्परेचर पर अच्छी तरह ठंडा करेंगे, बाद में हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। अब हमें घारी के लिए डो तैयार कर लेना है, इसलिए हमने 150 ग्राम मैदा लिया है। मैदे को हमने छान कर लिया और अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक टेबलस्पून घी। मैदे और घी को हम हाथों की मदद से पहले अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। घी को मैदे के साथ अच्छी तरह मिक्स करने के बाद हम इसमें आटा लगाने के लिए पानी या फिर दूध ऐड करेंगे। देखिए, हमने यहाँ पर आटा लगाने के लिए दूध का इस्तेमाल किया है क्योंकि इससे बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। अगर आप दूध का इस्तेमाल ना करना चाहें तो सिर्फ पानी के इस्तेमाल से भी इसका आटा लगा सकते हैं, या फिर आधा पानी और आधा दूध ले लें। देखिए, इस आटे को तैयार करने के लिए हमने छः से सात टेबलस्पून दूध का इस्तेमाल किया है। अब इस आटे को हमें 10 मिनट का रेस्ट देना है, तो इसे ढक कर रख देंगे। ये देखिए, यहाँ पर हमारी घारी की जो स्टफिंग है वो बिल्कुल ठंडी हो चुकी है। इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून इलायची पाउडर। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे 150 ग्राम चीनी, लेकिन हाँ, चीनी हम यहाँ पर पीसी हुई ऐड करेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक बात का हमें यहाँ पर ध्यान रखना है कि स्टफिंग जब अच्छी तरह ठंडी हो जाएगी तभी हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। ये थोड़ी सी भी गर्म नहीं होनी चाहिए, नहीं तो चीनी ऐड करने के बाद मावा इसमें मेल्ट होने लगेगा। देखिए, यहाँ पर आटे को रखे हुए 10 मिनट हो चुकी है। अब हमें इसे मसल लेना है। और हाँ, हमने यहाँ पर घारी बनाने के लिए जो मेज़रमेंट लिया है उससे हम आठ घारी बनाएंगे। इस डो को हम ज़्यादा सॉफ्ट नहीं रखेंगे, थोड़ा सा हार्ड रखेंगे। अब हमारे तैयार किए हुए आटे में से इस साइज़ की लोई हमने बना ली और इसकी हमें रोटी तैयार कर लेनी है। देखिए, रोटी तैयार करते वक्त हमने इस पर सूखा आटा डस्ट नहीं किया, लेकिन हाँ, इसे बेलते वक्त आप रोलिंग सरफेस पर थोड़ा सा तेल अप्लाई कर सकते हैं।
इस रोटी की थिकनेस को हमें मीडियम रखना है, यानी कि हमें ना ही ज़्यादा मोटी रोटी बेलनी है और ना ही ज़्यादा पतली। अब घारी का शेप देने के लिए हम इस तरह की एक छोटी कटोरी लेकर उस पर रोटी रख देंगे। अब हमने घारी के लिए जो स्टफिंग तैयार की है उसे हम इसमें भर लेंगे। चम्मच की मदद से प्रेस करते हुए हमें स्टफिंग इसमें अच्छे से भर लेनी है। देखिए, घारी बनाने के लिए आप हाथों का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन इसे अच्छा सा शेप देने के लिए इस तरह की कटोरी का इस्तेमाल करेंगे तो बेहतर होगा। अच्छी तरह इसमें स्टफिंग भरने के बाद अब हमें इसे अच्छे से सील कर लेना है। इस तरह से इसकी किनारियों को सेंटर में लाते हुए हमें इसे इस तरह से सील करना है कि इसमें बिल्कुल भी क्रैक ना रह जाए। अच्छी तरह सील करने के बाद ज़्यादा के डो को हम निकाल लेंगे। अब हम इसे कटोरी में से निकाल लेंगे। तो इस तरह से हमने एक घारी बना ली। सेम प्रोसेस को फॉलो करते हुए बाकी की घारी तैयार कर लेंगे। मीडियम थिकनेस वाली इसकी रोटी बनाएंगे और कटोरी में हमें रोटी को रखकर उसमें स्टफिंग को अच्छे से प्रेस करते हुए इसमें भर लेना है और इसकी किनारियों से हमें इसको अच्छी तरह सील कर लेना है। ज़्यादा के आटे को निकाल लेंगे और सील हमें इस तरह करना है कि इसमें बिल्कुल भी क्रैक ना रह जाए। और हाँ, इस तरह से जब हम घारी बना रहे हों तो जो घारी बन चुकी है उसे हम कपड़े से कवर करके रखेंगे। घारी को डीप फ्राई करने के लिए हमने तेल अच्छे से गरम कर लिया। देखिए, घारी को फ्राई करने के लिए आप घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब इस तेल में हम घारी इस तरह डालेंगे कि इसका ऊपर का हिस्सा ऊपर की तरफ ही रहे। घारी को फ्राई करते वक्त हम गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो रखेंगे और हमें इसे एक तरफ से तब तक फ्राई करना है जब तक ये थोड़ी गोल्डन ना हो जाए। और चम्मच की मदद से हमें इसके ऊपर की साइड पर तेल डालते रहना है। लो टू मीडियम फ्लेम पर एक तरफ से गोल्डन होने तक हमने इसको फ्राई किया। अब हम इसकी साइड्स को चेंज कर देंगे और दूसरी तरफ से भी इसे तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये थोड़ी गोल्डन ना हो जाए। गोल्डन और क्रिस्प होने तक तेल में अच्छे से फ्राई करने के बाद हम इनको तेल में से निकाल लेंगे और बाकी की घारी को हमें इसी तरह तेल में अच्छे से फ्राई कर लेना है। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे और सारी घारी को फ्राई करने के बाद रूम टेम्परेचर पर हम अच्छे से ठंडा कर लेंगे।
देखिए, घारी पर कोट करने के लिए हमने यहाँ पर चार से पाँच टेबलस्पून घी लिया है। इस घी में हम एक टेबलस्पून पीसी हुई चीनी ऐड करेंगे। देखिए, चीनी की मात्रा आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। चीनी को हम घी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, आपने यहाँ पर एक बात नोटिस की होगी कि घारी पर कोट करने के लिए हमने जो घी लिया है वो मेल्टेड नहीं है, यानी कि हमें इस तरह से थोड़ा जमा हुआ घी लेना है। अगर आपका घी मेल्टेड है तो आप उसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए फ्रीज़ में रख दें, उसके बाद इसमें चीनी ऐड करें। घी कोट करने से पहले हम घारी को अच्छे से ठंडा कर लेंगे, उसके बाद हम इस पर घी अप्लाई करेंगे। तो इस तरह से हमें घारी को घी में डीप कर देना है और इसकी दोनों तरफ हमें घी अच्छे से कोट कर लेना है। अगर आपको घी का फ्लेवर थोड़ा कम पसंद हो तो आप इस तरह से घारी की सिर्फ एक साइड पर घी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन हम इसकी दोनों तरफ घी अप्लाई करेंगे। घारी को घी में दोनों तरफ से डीप करने के बाद हम चम्मच की मदद से इस पर घी पोर करेंगे। घारी बनाने का ये स्टेप देखकर तो किसी के भी मुंह में पानी आ जाए। तो इसी तरह से हमें सारी घारी पर घी अच्छे से कोट कर लेना है। इसे पिस्ते से गार्निश कर लेंगे। साथ ही में हमारी सुरती घारी बनकर बिल्कुल तैयार है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें और हमारी इस रेसिपी को फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर से शेयर कीजिएगा। सूरत की मोस्ट पॉपुलर डेजर्ट की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर से दबाएं। फिर मिलेंगे zaika India ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।